तो वर्ष 1900 से एक नई यात्रा की शुरुआत हुई, जिसको आप क्वांटम फिजिक्स की यात्रा कह सकते हैं। प्लैंक ने एक नया हाइपोथेसिस दिया रेडिएशन के बारे में और वहाँ से क्वांटम डिफाइन हुआ, जो कि रेडिएशन के वेव कैरेक्टर को और एक पार्टिकल कैरेक्टर को कनेक्ट कर रहा था, जो एमिशन हो सकते हैं या एब्जॉर्प्शंस हो सकते हैं। न्यू फ्रीक्वेंसी की अगर लाइट एमिट होनी है या रेडिएशन एमिट होना है तो उसको एक integral multiple of H nu इतने में ही एमिट किया जा सकता है और इतने में ही एब्जॉर्ब किया जा सकता है। इस प्रकार की एक धारणा वहाँ से निकल करके आई, जिसके आधार पर ब्लैक बॉडी रेडिएशन की पूरी समस्या का समाधान हुआ और उसी के आधार पे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की भी समस्या का समाधान हुआ और लाइट डिफ्रैक्शन भी करती है, वेव्स भी है और फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में वो पार्टिकल्स के रूप में भी आती है। तो ऐसा एक वेव और पार्टिकल का सह अस्तित्व ये आइंस्टीन के काम में से निकल करके आया। इसी क्रम को और आगे बढ़ाते हैं और 1911, 12, 13 के आसपास चलते हैं और नील्स बोर्स ने हाइड्रोजन के लिए एक मॉडल दिया, Bohr's Model of Hydrogen. आज भी हम लोग स्कूलों के अंदर में उसको पढ़ते हैं, टेक्स्ट बुक्स के अंदर में, तो उसकी थोड़ी चर्चा हम लोग आज करेंगे। तो हाइड्रोजन के स्पेक्ट्रम के बारे में जो एक्सपेरिमेंटल जानकारियां थीं वो कुछ इस प्रकार की थी और वो भी एक बहुत बड़ा पजल था। और वो ये थी कि अगर आप हाइड्रोजन लें किसी ट्यूब में, कहीं एक हाइड्रोजन लें और फिर इलेक्ट्रिक स्पार्क्स लगा करके और कुछ करके वोल्टेज क्रिएट करके इलेक्ट्रोड्स डाल करके इसमें से रोशनी निकालें, इसमें से रेडिएशन आए और तब उसका वेवलेंथ नापे। तो जो उस समय की जानकारियां थी उसके अनुसार विजिबल रेंज के अंदर में चार वेवलेंथ्स आती थी और वो चार वेवलेंथ्स थी 656 नैनोमीटर, फिर 486 नैनोमीटर, फिर 434 नैनोमीटर और फिर 410 नैनोमीटर। और बहुत बड़ा सवाल था ये कि ये चार ही क्यों, इसके बीच की और क्यों नहीं। और काफ़ी शार्प उस समय जितना रिजोल्यूशन था स्पेक्ट्रोमीटर वगैरह का, उसके अनुसार काफ़ी शार्प, 656 है, 486 है, 490 नहीं है, 510 नहीं है, 515 नहीं है, 540 नहीं है, 620 नहीं है, सीधा 656। तो ये डिस्क्रीट वेवलेंथ्स, ये अलग-अलग वेवलेंथ्स ही क्यों हैं, ये भी एक बहुत बड़ा पजल था।
और एक बामर फार्मूला उपलब्ध था। बामर खुद एक मैथमेटिक्स के स्कूल टीचर हुआ करते थे और उन्होंने इन नंबर्स को लेकर के और एक फार्मूला ईजाद किया जिसमें था कि जो ये वेवलेंथ है वो कैसे मिल सकते हैं आपको, तो वन बाई लैम्डा बराबर कुछ constant times one by two square और minus one by N square कर दें अगर, और इस एन की जगह पर आप थ्री फोर फाइव सिक्स रख दें और सुटेबल are choose कर लें, तो ये तीन चार पाँच छः रखने से आपको ये वेवलेंथ्स प्राप्त हो जाएंगे। ऐसा एक मैथमेटिकल एक्सप्रेशन इनके लिए बामर ने भी निकाल के रखा हुआ था। लेकिन उसकी फिजिक्स क्या है, क्यों ऐसा हो रहा है, ये एक बहुत बड़ा सवाल था। और नील्स बोर ने इस सवाल को हल किया। उन्नीस सौ तेरह में उन्होंने ये प्रेजेंट किया फिलोसॉफिकल मैगजीन के अंदर। और उनका प्रेरणा कहां से मिली उनको? उसी प्लैंक्स रेडिएशन लॉ के एजम्पशन से। तो कुछ इस प्रकार की शुरुआत है, अगर आप उनके ओरिजिनल पेपर्स को देखें कि न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस पर कुछ चार्ज है, प्लस ई चार्ज है, प्रोटॉन है, हाइड्रोजन की बात हो रही है, हाइड्रोजन एटम की, तो प्रोटॉन है और इलेक्ट्रॉन जो है वो उसके बाहर है। और वो इलेक्ट्रॉन अगर बहुत दूर होता, इससे बहुत दूर होता, तो उस समय की एनर्जी को शून्य कहते हैं, जीरो कहते हैं। और वहाँ से अगर इसको किसी सर्कल में आना है, आर रेडियस के किसी सर्कल में अगर इसको आना है और उसी सर्कल में इसको घूमना है, क्योंकि एटम्स स्टेबल हैं, इसलिए जो क्लासिकल फिजिक्स है, क्लासिकल इलेक्ट्रोडायनेमिक्स है, जो ये कहता है कि एक्सेलरेटेड चार्जेस को रेडिएट करना चाहिए एनर्जी, और इसलिए अगर आप सर्कल में घुमाएं तो क्लासिकल फिजिक्स के अनुसार इसकी ऊर्जा कम होती जानी चाहिए और कम होते होते अंत में इसको इस न्यूक्लियस के अंदर समा जाना चाहिए। लेकिन वैसा नहीं होता है। एटम्स तो बहुत स्टेबल होते हैं, एक बार एटम्स बन जाते हैं तो बने ही रहते हैं जब तक कि आप कोई भयंकर उनके साथ छेड़खानी ना करो। तो इसलिए क्लासिकल फिजिक्स से यहाँ बाहर जाना है, और क्लासिकल फिजिक्स से बाहर जाने की घटनाएं वर्ष उन्नीस सौ से शुरुआत हो चुकी हैं। तो बोर्स ने यहाँ पर पहली बात ये करी कि नहीं, ये सर्कल्स में घूमेंगे और वो सर्कल्स स्टेबल होंगे, उसमें एनर्जी रेडिएट नहीं होगी।
और जो क्लासिकल फिजिक्स में एनर्जी रेडिएशन है वो भी कंटिन्यूअस है, लेकिन जो एनर्जी एमिट होनी है अगर किसी चीज से तो फिर वो क्वांटम्स में होनी है। तो वैसे भी इलेक्ट्रोडायनेमिक्स, जो क्लासिकल इलेक्ट्रोडायनेमिक्स है, उसे काम नहीं चलना है, तो कुछ ना कुछ और लेकर के आना पड़ेगा। तो उन्होंने ये अश्यूम किया कि जब ये बहुत दूर है इलेक्ट्रॉन, उस समय में ये कहीं घूम नहीं रहा है, इसकी कोई फ्रिक्वेंसी नहीं है, जीरो फ्रिक्वेंसी है, और जब यहाँ घूम रहा है तो उस समय कुछ फ्रिक्वेंसी इसकी न्यू है। तो यहाँ से और यहाँ के अंदर में जो एनर्जी का डिफरेंस है, जो एमिट हुई है एनर्जी, अगर यहाँ से यहाँ आना है तो उसको एनर्जी जो कम हुई है वो एनर्जी उन्होंने प्लैंक के रेडिएशन लॉ के अनुसार उसको जोड़ा। तो पहले हम अपने यूजुअल क्लासिकल फिजिक्स से थोड़ा गणित कर लें कि इसमें कितनी एनर्जी है। इसको अगर हम ज़ीरो कहते हैं इस एनर्जी को, जब ये बहुत दूर है तो इसमें कितनी एनर्जी है, तो बहुत आसान है मामला। ई बराबर हाफ एम वी स्क्वायर और minus E square by four pi epsilon naught R. ये काइनेटिक एनर्जी और ये पोटेंशियल एनर्जी इनकी, तो ये इस समय की टोटल एनर्जी है, और जब बहुत दूर है उस समय ज़ीरो है ये, तो यानी यही इस, इस समय की ये एनर्जी है। इसके साथ में एक और चीज़, वो भी क्लासिकल फिजिक्स से उठा लें, मास टाइम्स एक्सेलरेशन बराबर फोर्स, और फोर्स यहाँ जो है वो है E square by four pi epsilon naught R square. ये तो यहाँ से आप थोड़ा सा गणित कर लीजिए, हल्का सा इसको आप काट लीजिए, और एम वी स्क्वायर बराबर इतना है, तो आप इसको लिख सकते हैं E square by four pi epsilon naught R, E square by four pi epsilon naught R, ये पूरा एम वी स्क्वायर है, इसलिए यहाँ से ई बराबर हाफ एम वी स्क्वायर और फिर माइनस एम वी स्क्वायर अर्थात minus half M V square, ऐसा आप लिख सकते हैं। ये एनर्जी है, एनर्जी बराबर minus half M V square. इसकी फ्रीक्वेंसी के साथ इसको आप रिलेट कर सकते हैं, और फ्रीक्वेंसी के साथ अगर रिलेट करें तो फ्रीक्वेंसी का v बराबर स्पीड लिख लीजिए, v बराबर ओमेगा r यानी two pi nu into R. Frequency के साथ इसका ऐसा रिलेशन है। तो इन तीनों इक्वेशंस को मैं पहले इधर लिख लेता हूं अलग से, फिर से E बराबर एनर्जी बराबर minus half M V square, ये पहला पार्ट है। दूसरा ये एम वी स्क्वायर बराबर E square by four pi epsilon naught R. तीसरा है V बराबर two pi nu into R. ये तीन इक्वेशंस हम बिल्कुल शुद्ध क्लासिकल फिजिक्स, न्यूटन का नियम जो हम लोग अपने स्कूल्स के अंदर पढ़ते हैं सर्कुलर मोशन में, उसके अनुसार ये चीज़ें ऐसे हैं। अब इसके बाद बोर्स क्वांटम थियोरी को यहाँ घुसाते हैं। अगर इसको यहाँ से यहाँ आना है तो इसकी एनर्जी कम हुई है तो रेडिएशन होना है, वो रेडिएशन कितना हो सकता है? तो चूंकि यहाँ पर कोई फ्रीक्वेंसी नहीं है, यहाँ पर न्यू फ्रीक्वेंसी है, और अगर न्यू फ्रीक्वेंसी से उसको चलना है तो न्यू उस से निकलने वाले रेडिएशन की फ्रीक्वेंसी ये मानी जा सकती है या उम्मीद की जा सकती है, लेकिन यहाँ पे तो फ्रीक्वेंसी जीरो से न्यू हुई है, तो न्यू बाई टू इस फ्रीक्वेंसी का रेडिएशन अगर निकलता तो कितना एनर्जी निकलती एक बार के अंदर में। और उसके लिए फिर वो क्वांटम का सिद्धांत लेते हैं कि जो एनर्जी निकलती माइनस ई बराबर क्या होता, वो होता N times H times nu by two. Nu by two उन्होंने यहीं पर एजम्पशन है, ये पूरा एजम्पशन है कि ये जीरो फ्रीक्वेंसी थी, यहाँ न्यू फ्रीक्वेंसी है, तो न्यू बाई टू फ्रीक्वेंसी ली, और अगर न्यू बाई टू फ्रीक्वेंसी का रेडिएशन एमिट होना है तो उसकी ऊर्जा h times Planck's constant times frequency, उसका इंटीग्रल मल्टीपल होना चाहिए। अब इन चार इक्वेशंस में से हम क्या चाहते हैं, क्या निकालना चाहते हैं? हम इस एनर्जी को, इस ऊर्जा को निकालना चाहते हैं इन टर्म्स ऑफ ये एन जो हमारा है। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, क्या एक्स्ट्रा है, we extra है, तो एलिमिनेट करें। ओके, एलिमिनेट करें, क्या क्या, वी को एलिमिनेट करें, फिर इस आर को एलिमिनेट करें, फिर इस न्यू को एलिमिनेट करें। इन तीन चीजों को हम इसमें से एलिमिनेट करना चाहेंगे, तब हमारे पास इस एनर्जी के लिए एक एक्सप्रेशन आएगा। तो उसको देखें। तो सबसे पहले हम इस न्यू को एलिमिनेट कर देते हैं और इन दो इक्वेशंस को अगर आप साथ में देखें और यहाँ से न्यू हटाने की कोशिश करें तो क्या मिलता है, न्यू बराबर v by two pi R, nu बराबर v by two pi r, और इस को हम यहाँ पर रखें तो माइनस ई बराबर N H by two nu, और न्यू के स्थान पर हम लिखते हैं v यहाँ और टू पाई are यहाँ।
तो हमने इन दोनों इक्वेशन का इस्तेमाल कर लिया, यहाँ कहीं न्यू नहीं है, और अब इन दो की जगह हमारे पास ये तीसरा इक्वेशन आ गया है। अब अगला आर को देखें, आर कहाँ कहाँ है? आर यहाँ है और यहाँ है, इसमें आर नहीं है। इन दोनों से आर को एलिमिनेट करने की कोशिश करें तो यहाँ से वन बाई are लिखें और यहाँ से वन बाई are लिखें और उसको बराबर कर दें, तो क्या दिखता है? यहाँ से वन बाई are लिखेंगे तो क्या होगा? वन बाई are बराबर ये वन बाई are बराबर ये सब कुछ इधर जाएगा, एम we square तो है ही, इसको गुना करेंगे हम फोर पाई एप्सिलॉन not से, फोर पाई एप्सिलॉन not से, और फिर इसको हम भाग लगाएंगे इस ई स्क्वायर से, तो ये वन बाई are यहाँ से मिलेगा। और यहाँ से अगर वन बाई are लिखते हैं तो क्या होगा? यहाँ से अगर वन बाई are लिखते हैं तो वो होगा, ये वन बाई are है, ये फोर पाई है, minus four pi E, minus four pi E, और तब उसके ऊपर भाग इसका एन एच वी से, तो एन एच और वी, ये यहाँ से वन बाई are आ रहा है। और इन दोनों को आप बराबर कर दें, इन दोनों वन बाई are को, तो वैसी हालत में हम आर से मुक्ति पाएंगे। तो अब हमारा अगर उसको भी हम कर दें तो क्या इक्वेशन बनता है, देखिए ये फोर पाई एप्सिलॉन not और फिर एम we square और बटा ई स्क्वायर बराबर माइनस फोर पाई ई, तो माइनस फोर पाई ई और उसका बटा N H V, N H V. तो अगर आप वी को लिखें यहाँ से और फिर यहाँ से हम उस वी को भी एलिमिनेट करना चाहते हैं, इसमें से इसमें से we eliminate करना है हमें, तो हम यहाँ से पहले वी लिख लें, एक यहाँ भी वी दिख रहा है, या एक यहाँ भी we square दिख रहा है, तो आप करें इसको four pi epsilon naught M V, इस वी को अगर इधर ले लूँ मैं तो क्यूब, we cube, और इस ई स्क्वायर को अगर मैं उधर ले जाऊँ तो minus four pi capital E, E square by N H. मिलान कर लीजिए फिर से, हमने ये लिखा है और इस v को हमने यहाँ मल्टीप्लाई कर दिया है, इस तरफ ले आए हैं, इस ई स्क्वायर को हम उधर ले गए हैं, तो ये इतना बन गया है और ये इक्वेशन बना। अब इस इक्वेशन में से और इस इक्वेशन में से मुझे हटाना है v को, तो यहाँ से मैं v लिखता हूँ, v बराबर इसको भाग लगा लीजिए पहले, minus four, four pi cancel हो रहे हैं, फोर पाई को हटाइए और बचा यहाँ पे हमारा कैपिटल ई यानी एनर्जी, और फिर ई स्क्वायर बटा एन एच है यहाँ, और फिर ये एप्सिलॉन not M, ये इतना, इसका वन थर्ड रूट, ये we cube है, ये we cube है, ये we cube बराबर ये ई ई स्क्वायर माइनस के साथ एन एच यहाँ पे एप्सिलॉन not M उधर से, और इसलिए इस पूरे का ये क्यूब रूट है, वन बाई थ्री पावर है, और हम माइनस वन का वन बाई थ्री पावर करेंगे तो माइनस वन मिलेगा, इसलिए हम यहाँ पे रख रहे हैं। वो इमेजिनरी क्वांटिटीज़ में जाने की मुझे कोई आवश्यकता नहीं है, हाँ, तो इसलिए वो minus one into minus one into minus one is minus one, उसका हम उपयोग यहाँ पे करते हैं। अब इसको इस्तेमाल करें पहले इक्वेशन में, एनर्जी बराबर, तो क्या मिला, ई बराबर माइनस हाफ एम वी का स्क्वायर, we का स्क्वायर, तो इसका स्क्वायर करना है तो माइनस का तो प्लस हो गया, और यहां बना मुझे ई का स्क्वायर, हाँ, या, या एक बात पूरा लिख ही लें, E into E square by N H epsilon naught M, इस पे पावर दो बटा तीन स्क्वायर कर दिया, माइनस हाफ एम वी का स्क्वायर कर दिया तो पावर एक बटा तीन था, वो पावर दो बटा तीन हो गया। अब देखें ई पे पावर टू बाई थ्री है यहाँ पे, और यहाँ पे ई है तो ई पे पावर वन बाई थ्री बचेगा, तो ये ई पे पावर वन बाई थ्री बराबर है minus half M E square by N H epsilon naught M पे पावर टू बाई थ्री। ये हमने सिर्फ यहां से इस ई को हटाया है, बाकी सारी चीजें उसी प्रकार से रखी हुई हैं। तो ये इतना क्यूब कर दीजिए, क्यूब कर दीजिए दोनों साइड, ई बराबर माइनस और हाफ एम, हम एक ही बटा में लिखने की कोशिश करते हैं, एम ऊपर टू ये नीचे। अब यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, हम क्यूब कर रहे हैं, तो इस, इस पूरे का स्क्वायर हो जाएगा, ये वन बाई थ्री और थ्री कट जाएंगे, इसका स्क्वायर हो जाएगा, अर्थात ई पे पावर चार और फिर यहाँ पे एप्सिलॉन not का स्क्वायर, इस एम का स्क्वायर और फिर इस एच का स्क्वायर और बच गया एन का स्क्वायर।
तो अगर इस ने n टाइम्स जो बेसिक क्वांटम है एच न्यू बाई टू इतनी ऊर्जा एमिट की यहाँ से यहाँ आने में, तो उसकी अंतिम ऊर्जा इतनी होनी चाहिए। और n equal to one, n equal to two, n equal to three रखते जाएं तो ये अलग-अलग किस्म के आपको सर्कल्स मिलते चले जाएंगे, उनकी ऊर्जा अलग-अलग होती चली जाएगी। तो देखिए अगर n बराबर वन रखें तो क्या होता है, तो n equal to one इसमें हम रखें, आ, एक, इसको हमने क्यूब किया यहाँ पे, हाँ इसका क्यूब नहीं किया हमने, जब इसको क्यूब करेंगे तो इस वन बाई टू का क्यूब वन बाई एट हो जाएगा और इस m का क्यूब यहाँ m का क्यूब हो जाएगा और तब ये m स्क्वायर इस क्यूब को काट करके m इंटू ई फोर बनाएगा। तो n इक्वल टू वन पर आए, n इक्वल टू वन अगर इसमें रख दिया जाए तो एनर्जी क्या बनती है, एनर्जी बनती है minus eight minus M E four divided by eight epsilon naught square और एच स्क्वायर एच स्क्वायर, ये बनती है इसकी ऊर्जा n इक्वल टू वन रखने पर। और इसका मान जब इसके सारे वैल्यूज रखे जाएं तो इसका मान निकल करके आता है 13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, जो हाइड्रोजन एटम की न्यूनतम एनर्जी है, मिनिमम एनर्जी है। यानी जो रेडिएशन है अगर इन्फिनिटी पर जब सेपरेशन था वहां से देखें तो मैक्सिमम ऊर्जा एमिट हुई है, उसको हमने ज़ीरो बोला है। तो यहाँ पर जो एनर्जी है वो minus thirteen point six E V की एनर्जी है। और जब हम आगे बढ़ेंगे तो अगर हम एक चित्र बनाएं इसका, जैसा अक्सर किताबों में रहता है, तो ये सबसे नीचे की ऊर्जा है जो minus thirteen point six E V की ऊर्जा है, ये n इक्वल टू वन है। और n इक्वल टू टू अगर रख देंगे हम तो इसी का एक बटा चार हो जाएगा, यहाँ एक बटा चार आ जाएगा और इसी का एक बटा चार हो जाएगा। तो अगर आप अगला, अगली ऊर्जा ढूंढें तो वो अगली ऊर्जा आपको इतना बटा चार पे मिलेगी, अर्थात minus three point four E V पे मिलेगी। ये n इक्वल टू टू है। फिर n इक्वल टू थ्री करेंगे तो वन बाई नाइन, तो इससे आप वन बाई नाइन करें तो कुछ minus one point five E V ऐसा कुछ n इक्वल टू थ्री मिलेगा। फिर n इक्वल टू फोर करेंगे तो ऐसा कुछ n इक्वल टू फोर मिलेगा, जो कि इसका सोलहवां भाग होगा minus zero point eight five E V. तो इस प्रकार से अलग-अलग वो ऊर्जाएं बनेंगी। और आपने, हमने आर को एलिमिनेट किया था, अगर आप आर का भी वैल्यू निकालेंगे तो छोटा सर्किल, बड़ा सर्किल, उससे बड़ा सर्किल, उससे बड़ा सर्किल, ऐसा मिलता चला जाएगा।
तो ये एक चीज़ निकल करके आती है और काफ़ी पॉपुलर है। और जब ये ट्रांजिशन होता है, जब हम ये हाइड्रोजन ट्यूब की बात करते हैं जिसमें हाइड्रोजन भरी है और वहाँ से और रोशनी निकलती है और उसके हम वेवलेंथ्स देखते हैं, तो वो जो रेडिएशन है वो कैसा रेडिएशन है। जब हमने उसको, उस हाइड्रोजन को बिजली विजली चला करके और कुछ करके वोल्टेज वगैरह लगा करके, और जहाँ वो है, अमूमन जहाँ वो हाइड्रोजन एटम है, यानी इलेक्ट्रॉन सबसे कम एनर्जी वाली ऊर्जा के अंदर में है, एन इक्वल टू वन वाली ऊर्जा के अंदर में है, इस इतनी एनर्जी में है, तो जब हम वो इलेक्ट्रिक वोल्टेज वगैरह देते हैं तो वो ऊपर की ऊर्जा में किसी में चला जाता है जितना उसने वहाँ से एब्जॉर्ब किया। तो यहाँ कहीं चला गया मान लीजिए, और फिर यहाँ से जब इसको वापस लौट करके आना है तो अगर इसने यहाँ से यहाँ जंप कर लिया तो कितना रेडिएशन में ऊर्जा जाएगी, कितनी ऊर्जा का रेडिएशन जंप होगा। तो यहाँ इतना ऊर्जा है, यहाँ इतनी ऊर्जा है, तो आप यहाँ इसमें से इसको घटा सकते हैं और मालूम कर सकते हैं कि कितनी ऊर्जा निकली। तो ट्रांजिशन, एक हायर स्टेट से एक लोअर स्टेट पे अगर ट्रांजिशन होता है तो जो ट्रांजिशन की एनर्जी है, जो ट्रांजिशन की एनर्जी है उसको आप final energy minus initial energy ऐसा लिख सकते हैं। और यही सब एक्सप्रेशंस होंगे, M E four by eight epsilon naught square H square, और ये one by N one square और ये one by N two square. Balmer का सूत्र मिल रहा है। और अगर एन वन की जगह पे आप रखते जाएं, टू रख लें, और एन टू की जगह पे आप थ्री रखें, फोर रखें, फाइव रखें, सिक्स रखें, यानी एन इक्वल टू थ्री से एन इक्वल टू टू में ट्रांजिशन करा रहे हैं। पहले थ्री पर थे और अब हम टू पर आ गए हैं। तो ऐसा ट्रांजिशन अगर करा रहे हैं, ध्यान रखिएगा हमारी ऊर्जा नेगेटिव में भी चलती है, ये माइनस भी यहाँ पर है। तो वैसी हालत में आप यहाँ से जब कैलकुलेशंस करेंगे और इस ऊर्जा से आप वेवलेंथ का रिश्ता जानते हैं, एच सी बाई ऊर्जा, ये, तो यहाँ से आप वेवलेंथ्स कैलकुलेट कर सकते हैं और वो वेवलेंथ्स एग्जैक्टली वही आते हैं जो एक्सपेरिमेंटली मेजर्ड वेवलेंथ्स हैं। 656 नैनोमीटर, 486 नैनोमीटर, 434 नैनोमीटर, 410 नैनोमीटर्स। और ये सब जो ऊर्जाएं हैं, जो वेवलेंथ्स हैं, वो इस n equal to to पर आकर ख़त्म होते हैं। थ्री से टू, फोर से टू, फाइव से टू, ये सब विजिबल रेंज में है, और भी ट्रांजिशंस हैं लेकिन ये विजिबल रेंज है जिसको बामर सीरीज कहते हैं। एन इक्वल टू थ्री से एन इक्वल टू टू पर जाएंगे तो छः सौ छप्पन नैनोमीटर का वेवलेंथ मिलेगा। एन इक्वल टू फोर से एन इक्वल टू टू पर आएंगे तो फोर एट्टी सिक्स नैनोमीटर का वेवलेंथ मिलेगा। तो इस प्रकार से ये पूरी सीरीज बनती है। तो अच्छा, आपने एक चीज़ और देखी होगी अपनी किताबों में, जब बोर्स थ्योरी पढ़ते हैं तो ऐसा नहीं करते हैं जैसा हमने अभी किया वैसा नहीं करते हैं। वहाँ क्या करते हैं, वहाँ बताते हैं कि बोर का पॉस्टुलेट है कि वो सर्कुलर ऑर्बिट्स स्टेबल होते हैं जिनमें एंगुलर मोमेंटम, कोणीय संवेग, ये एच बाई टू पाई का इंटीग्रल मल्टीपल होता है, उसका गुणक होता है। तो ये भी बड़ी रोचक सी बात है कि ये सारा सब कुछ आप प्राप्त कर सकते हैं और करते हैं टेक्स्ट बुक्स के अंदर में, ये बताकर कि जो एंगुलर मोमेंटम है L बराबर m into V into R, इसको होना चाहिए h बाई टू पाई का इंटीग्रल मल्टीपल, ऐसा। तो जो चौथा इक्वेशन हमने लिखा था उसकी जगह ये भी अगर आप लिख करके चलेंगे तो आपको यही सारे परिणाम मिलेंगे और ऐसा ही टेक्स्ट बुक में किया भी जाता है और दोनों में बहुत ज़्यादा समस्या नहीं है, आप ऐसे भी कर सकते हो। लेकिन हिस्टोरिकली नील्स बोर ने जो किया था वो मैं आपको बता रहा हूँ। उनका जो पब्लिकेशन है नाइनटीन थर्टीन का, उसमें पृष्ठ पाँच पर उन्होंने वो इक्वेशंस लिखे हैं जो मैंने अभी यहाँ पर किए हैं, और उसके बाद उसमें से कैलकुलेशंस करके ये सारी चीज़ें बताई हैं। और सब कुछ हो जाने के बाद चौदह नंबर पेज पर उन्होंने इसका उपयोग करके दिखाया है कि angular momentum N H by two pi होगा। तो आप यहां से भी शुरू करोगे तो भी वही चीज़ें मिलेंगी। आप जो हमने चौथा इक्वेशंस लिखा था ई बराबर N times H nu by two, वहां से भी शुरू करोगे तो भी वही चीज़ें मिलेंगी, क्योंकि उन्हीं ऑर्बिट्स में ये भी ऐसा होता है। ये भी उस बोर्ड के ने पॉइंट आउट किया है कि ये भी ऐसा हो जाएगा। तो ये चीज़ें हम, हमने शुरू शुरुआत जब quantummechanics बन रहा था और चीज़ें निकल करके आ रही थी, उस समय की थोड़ी सी ऐतिहासिक घटनाएं हमने आपको बताई हैं। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन इन सब से मिल करके एक चीज़ निकल करके ज़रूर आई है कि क्लासिकल फिज़िक्स में से हमें कुछ न कुछ और उसमें जोड़ना पड़ेगा या उसको बदलना पड़ेगा अगर हम इन छोटे पार्टिकल्स की, एटम्स की, इलेक्ट्रॉन्स की, इनकी अगर हम जानना चाहते हैं, इनका व्यवहार जानना चाहते हैं, तो हमें कुछ अलग जाना पड़ेगा। और उसके बाद के बीस पच्चीस वर्षों तक और भी काफ़ी लोगों ने कोशिश की कि कैसे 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 इसमें से एक बढ़िया थ्योरी निकल करके आए, तो हम लोग उसकी चर्चा करेंगे। तो अभी तक हम रेडिएशन की बातें कर रहे थे, अब हम पार्टिकल्स की बात करेंगे, हम इलेक्ट्रॉन्स की, हम प्रोटॉन्स की या हम कणों की बात करेंगे और वो कण, छोटा कण जो है वो कैसा क्वांटम मैकेनिक्स अपना लेकर के आता है और क्या स्वरूप दिखाता है, इसकी चर्चा हम लोग आगे के क्लासेस में करेंगे।